हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस, पावक में सदिश सदिश तप कर वीरत्व लिए कुछ और प्रखर। डेस्टिनी भी आपको कहीं ले जाना चाहती है तो कुछ टारगेट डेस्टिनी आपको सेट करवाती है समय के साथ। तो आप अपने टारगेट और इंटरेस्ट को मिलाएं और जहां आपका इंटरेस्ट हो आप उसी डायरेक्शन में ज़्यादा मेहनत करें। अगर आपके साथ कभी ऐसा हो जाए कि आप किसी जगह असफल हो जाएं तो आप नए रास्ते खोजें। मैं 40% से ज़्यादा डिज़र्व करता था, बट चूंकि होता है डेविएशन होते हैं, कई टाइप के डेविएशन होते हैं लाइफ में और ट्वेल्थ में मेरे साथ भी हुआ। तो महत्वपूर्ण बात यह है कि उसके बाद मैंने निर्णय लिया कि मुझे अब कुछ अच्छा करना है।
नमस्कार, aaj ki khabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। कहते हैं ना कि संघर्ष के बिना सफलता नहीं मिलती, लेकिन कुछ लोगों को किस्मत का सहारा भी मिल जाता है। लेकिन किस्मत भी तभी साथ देती है जब आप संघर्ष करते हैं, अपने सपनों को बुलंद करने की पूरी कोशिश करते हैं। और ऐसे कुछ लोग होते हैं जो अपनी किस्मत खुद लिखते हैं। और हमारे बीच आज ऐसे ही एक व्यक्तित्व मौजूद है जिनसे हम उनकी सफलता की कहानी जानेंगे। हम ये जानेंगे कि कितने संघर्षों के बाद उन्होंने इस मुकाम को हासिल करा। उन्होंने आईएएस की तैयारी तो करी, लेकिन वो बन गए PCS. किस तरह से बने, किन कठिनाइयों का सामना करा, क्योंकि हर किसी के जीवन में कठिनाई होती है। कुछ लोग उसके बारे में जानते हैं तो कुछ लोग नहीं जान पाते हैं, लेकिन कुछ लोगों की कहानी ऐसी होती है जो लोगों को उम्मीद देती है कि वो भी अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। और आज इन्हीं सपनों की कहानी हमारे बीच रखने के लिए Pradeep Kumar Yadav जी, जो कि PCS हैं, वो हमारे बीच मौजूद हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है aaj ki khabar पे।
aaj ki khabar को मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद।
सबसे पहला सवाल, संघर्ष क्या है? क्योंकि संघर्ष आपने किया है, आपकी कहानी लोगों को प्रेरित करेगी। आपने प्रैक्टिकल किया है कि संघर्ष किस तरह से होता है, किस तरह से अपने सपनों को साकार किया जाता है। तो हम चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को बताएं कि संघर्ष क्या होता है।
संघर्ष जैसे एक रामधारी सिंह दिनकर की रश्मि रथी है, तो रश्मि रथी को मैं पढ़ता भी रहता था, काफ़ी प्रेरित भी होता था। तो रश्मि रथी में ये बताया गया है कि सौभाग्य न हर दिन सोता है। ऐसा नहीं है कि सौभाग्य हरदम आपका सोता है, बट उसी में रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन से साहस, पावक में सदिश सदिश तप कर वीरत्व लिए कुछ और प्रखर। तो इसमें एक बात है कि जितना आप तपेंगे उतना आप अच्छी तरह से निखरेंगे। बट तपना कैसे है, क्या है, संघर्ष कोई एक तरीके का होता नहीं है। सबकी ज़िंदगी में अलग-अलग मोड़ होते हैं, सबकी ज़िंदगी में संघर्ष है। जैसे मेरे साथ संघर्ष है, वैसे लाखों लोग हैं जिनके साथ अलग-अलग प्रकार के संघर्ष हैं। महत्वपूर्ण ये नहीं है कि हम संघर्ष में हैं, महत्वपूर्ण ये है कि हम उस संघर्ष को कैसे एक परिणाम में बदल पाएँ, तो उस पर हमें काम करने की ज़रूरत है। तो संघर्ष अगर मैं एक लाइन में परिभाषित करना चाहूँ तो ये है कि आप निरंतर अपने लक्ष्य की तरफ देखें। लक्ष्य अलग-अलग हो सकते हैं। जैसे मेरा लक्ष्य था अधिकारी बनना, और फिर मैं एक कोचिंग इंस्टीट्यूट चलाने लगा, फिर अंत में मैं अधिकारी ही बन गया। तो लक्ष्य अलग अलग हो सकते हैं, बट अगर आप संघर्ष उस लक्ष्य के डायरेक्शन में करें तो बिल्कुल सफलता मिलेगी मैम।
जी, आपके संघर्ष की शुरुआत की अगर बात की जाए, अगर आपकी बात की जाए पढ़ाई की, तो आप शुरू से पढ़ाई में कैसे रहे?
एक्चुअल में देखिए हुआ ये कि मैं Ayodhya के छोटे शहर में जन्म हुआ था मेरा, और उसके बाद मैं मुंबई गया। पापा मेरे मुंबई में क्लर्क थे। आय बहुत ज़्यादा होती नहीं थी, जैसा कि आप लोग जानते हैं क्लर्क उस बहुत इनकम होती नहीं है, पच्चीस तीस हज़ार की इनकम थी। और हमारी फैमिली ज्वाइंट फैमिली थी, तो छः सात लोगों का एक परिवार भी था, उसमें कभी कभी और लोग भी आ जाया करते थे। तो शुरुआती शुरुआती जो भागदौड़ थी, पिताजी भी चाहते थे कि कुछ अच्छा करूं, तो शुरुआती प्राइमरी एजुकेशन हुआ, ठीक था, मैं पढ़ने में एवरेज था, बहुत अच्छा भी नहीं कह सकता। और टेंथ में मेरे परसेंटेज ठीक आए थे, सेवेंटी टू परसेंट था। बट जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि ट्वेल्थ में मेरे परसेंट चालीस परसेंट था। मैं उन युवाओं को यहाँ से प्रेरणा देना चाहता हूँ, मैं उन युवाओं से बात करना चाहता हूँ इस चालीस परसेंट के माध्यम से कि इस चालीस परसेंट के बाद मैं पूरी तरह से टूट गया था। मुझे लगा मेरी लाइफ में कुछ नहीं है, क्योंकि मुंबई जैसे बड़े शहर में जहाँ अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं और बाकी मेरे दोस्त कोई एमबीए कर रहा है, कोई मेडिकल कर रहा है, कोई इंजीनियरिंग कर रहा है, एक लाइफ उनकी सेटल होने जा रही है मैम। और उस बीच होता यह है कि मैं चालीस परसेंट के साथ बहुत डिप्रेस अवस्था में पहुंच गया था। बट वह यही बात बच्चों को बताना चाहता हूं कि आपको डिप्रेशन में नहीं जाना है। आपको अगर आपके साथ कभी ऐसा हो जाए कि आप किसी जगह असफल हो जाएं तो आप नए रास्ते खोजें। तो जैसा होता है ट्वेल्थ में सभी बच्चों के साथ होता है, वैसा मेरा भी हुआ। मैं चालीस परसेंट से ज़्यादा डिजर्व करता था, बट चूंकि होता है डेविएशन होते हैं, कई टाइप के डेविएशन होते हैं लाइफ में, और ट्वेल्थ में मेरे साथ भी हुआ। तो महत्वपूर्ण बात यह है कि उसके बाद मैंने निर्णय लिया कि मुझे अब कुछ अच्छा करना है, और फिजिक्स ऑनर्स फिर मैंने मुंबई यूनिवर्सिटी से किया। और वही मैं एवरेज स्टूडेंट था, तो मेरे वही अट्ठावन सत्तावन अट्ठावन परसेंट आए, बट मैं उससे खुश था क्योंकि अच्छी परफॉर्मेंस थी, पहले की तुलना में चीज़ें ठीक हो रही थी। फिर एक हमारे कॉलेज में एक आईपीएस का सेमिनार हुआ और उस सेमिनार ने मेरी ज़िंदगी बदल दी, क्योंकि अब मेरे लाइफ में एक टारगेट आया कि मुझे करना क्या है। क्योंकि या तो ट्वेल्थ में आप टारगेट सेट करते हो या ग्रेजुएशन के मिड में या लास्ट में। तो मैं जो बच्चे हैं, जो मेरे दोस्त हैं, जो फ्रेंड्स हैं, मैं उनके साथ ये कन्वर्सेशन में ये बताना चाहता हूँ कि आप अपने टारगेट को खोजें। जैसे स्टीव जॉब्स से भी मैं काफ़ी प्रेरित रहता था। स्टीव जॉब्स कहते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि आपका एक समय एक ही टारगेट हो, डेस्टिनी भी आपको कहीं ले जाना चाहती है तो कुछ टारगेट डेस्टिनी आपको सेट करवाती है समय के साथ। तो आप अपने टारगेट और इंटरेस्ट को मिलाएं और जहां आपका इंटरेस्ट हो आप उसी डायरेक्शन में ज़्यादा मेहनत करें।
ये ना देखें कि दूसरे क्या कर रहे हैं। हो सकता है दूसरे का इंटरेस्ट हो उस फील्ड में, वो वहाँ बेटर परफॉर्म कर जाए, आप यहाँ बेटर परफॉर्म कर जाओ। बट हमारे साथ जनरली लोगों के साथ या हमारे साथ, मेरे साथ भी हुआ, हम अपने इंटरेस्ट को दबाकर दूसरे के इंटरेस्ट को फॉलो करने लगे। और ऐसा होता है, मेरे साथ हुआ है और कई फेज़ में हुआ, कई बार हुआ। तो मैं यही बताना चाहता हूँ अपने एक्सपीरियंस से कि इन चीज़ों से बचना है मैम।
जी, अपने सेमिनार के माध्यम से प्रेरणा तो पा ली, लेकिन इसमें जो आपका संघर्ष रहा उसमें आपके परिवार का कितना योगदान रहा, किस तरह से परिवार ने आपको मदद करी?
यस। देखिए मैम, एक्चुअली मैं जब सेमिनार हुआ तो मैंने अपने पिताजी से बात की, कहा कि पापा मुझे अफसर बनना है और इसके लिए मुझे दिल्ली जाना पड़ेगा।
जी।
और एक तो छोटा, एक तो बहुत कम इनकम और उसके बाद मुंबई से दिल्ली जाना और वहाँ के खर्चे। तो पापा ने पहले तो मना कर दिया क्योंकि उन्हें लगा इसके ट्वेल्थ में चालीस परसेंट थे, अभी पता नहीं क्या है। तो जनरली होता है कि लगता है कि नहीं ये घूमने टहलने जा रहा होगा, इसका मूड होगा कि घूम टहलाएं इसी बहाने। तो पापा ने पहले मना कर दिया। बट यही होती है कि हमें पेरेंट्स को समझाना होता है अल्टीमेटली में। हर पेरेंट्स, चाहे मेरे माता पिता हों या किसी के माता पिता हों, वो अपने बेटे का या बेटी का मैक्सिमम वेलफेयर चाहते हैं। वो चाहते हैं कि वो ऊंचाइयों पर जाए। तो किसी के मदर फादर कभी रोकते नहीं, बट ये होता है कि वो ये देखते हैं कि ये कोई गलत डिसीजन ना ले ले, क्योंकि उन्हें करियर जितना मेरे अपने करियर की टेंशन है उतना उनको भी टेंशन थी मैम। तो अल्टीमेटली ये हुआ कि फिर पिताजी को कन्वर्सेशन करने में, कन्विंस करने में मैं सफल रहा मैम। तो उन्होंने कहा कि ठीक है जाओ दिल्ली, और बट तुम्हारे पास टाइम बहुत कम है, एक से दो साल का ही टाइम मैं दे पाऊँगा और इतने समय में कर पाओगे तो ठीक है। और फिर बहुत ज़्यादा खुश तो नहीं थे फैमिली, बट पिताजी ने बहुत फोर्स किया और मैं यहाँ पिताजी को आज thank भी कहना चाहूँगा कि उन्हीं के कारण मैं आज अफसर हूँ, क्योंकि उनका बहुत सपोर्ट, हाँ परिवार का बहुत सहयोग था।
जी, परिवार का सहयोग मिला।
थोड़ा मम्मी थी तो मम्मी इमोशनल होती हैं, तो वो थोड़ा सा नहीं चाह रही थी जाएं, बट अल्टीमेटली उन्होंने भी साथ दिया, परिवार ने साथ दिया और मैं दिल्ली पहुंचा मैम।
जी। जी, तो परिवार का सहयोग तो मिला, लेकिन जैसा कि हमें मालूम है कि आपके परिवार की स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, काफ़ी संघर्ष किया है आपने, तो परिवार को मैनेज करना, अपनी पढ़ाई करना, टारगेट एक अचीव किया था आपने उसको पूरा करना, तो इसमें तालमेल कैसे बैठाया, किन परेशानियों का सामना करा उस वक्त आपने?
यस मैम, दिल्ली में गया और दिल्ली जाने के बाद तो पहला तो मैंने टारगेट ये सेट किया कि मैं मुझे अब तैयारी करनी है, और मैं हाईली मोटिवेटेड था क्योंकि मैं मैं अपने टारगेट के लिए एफर्ट लगा रहा था, तो मोटिवेशन की तो कोई कमी नहीं थी।
जी।
शुरुआती डायरेक्शन भी बहुत ठीक था और बहुत मेहनत करना स्टार्ट किया हम लोगों ने, एक साल मेहनत करी और फिर वही मैंने कहा कि कभी-कभी हमें लगता है कि इंटरेस्ट भी बदलते रहते हैं, तो कुछ इंटरेस्ट चूँकि डीयू के करीब था तो कुछ पॉलिटिकल इंटरेस्ट भी आ गया। माहौल होता है, यंग एज होती है और यंग यंग एज में इस तरह की चीज़ें हमारे साथ होती हैं। तो डीयू के पॉलिटिकल इन्वायरमेंट में भी रहा मैं और उन चीज़ों ने भी मेरा जो एक टारगेट मैंने सेट किया था कहीं ना कहीं उससे डेविएट वो मुझे कर रहा था। बट ठीक है, वो यूथ एज थी और वो मैंने गलती की और मैं वो बच्चों के साथ शेयर करना चाहता हूँ, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहता हूँ कि होता है। बट फिर मैं कम बैक किया, पर जब मैंने कम बैक किया तो पापा ने कहा कि अब हम ज़्यादा दिन नहीं दे पाएंगे, क्योंकि वहाँ पे भी खर्चे हैं, पूरी फैमिली है, मेरा एक भाई है, सिस्टर है, और वहाँ पे मुंबई जैसे शहर में कन्वेंस जो आपकी लिविंग कॉस्ट है वो ज़्यादा है। तो मैंने सोचा कि नहीं, अब मुझे पढ़ाना शुरू करना चाहिए और मैं, मैं फिर ट्यूशन पढ़ाने लगा।
जी, यानी सोर्स ऑफ इनकम आपने सोचा कि चाहिए जरिया,
हाँ, सोर्स ऑफ इनकम, क्योंकि हम बहुत दिन डिपेंड नहीं रहना चाहते और हमें डिपेंड रहना भी नहीं चाहिए। एक सर्टेन एज के बाद हमें अपने लिए कुछ जनरेट करना चाहिए। उससे ये होता है कि जब हम अपने लिए जनरेट करते हैं तो हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता है और हमें लगता है कि हम कुछ कर रहे हैं और बेटर करने की हमारे अंदर चाहत आती है और हमें लगता है कि पैसा कितनी मेहनत से आता है ये हम तभी जान पाते हैं जब हम थोड़ा सा अर्निंग करते हैं।
जी, वो समय कब आया जब आपकी उम्मीदें टूटने लगी, जब आपको लगा कि नहीं अब मुझसे नहीं हो पाएगा, मैं अटेम्प्ट करके देख चुका हूँ, हार चुका हूँ, अब मुझे कुछ और करना चाहिए। जैसे आपने बताया कि मैंने कोचिंग क्लासेस शुरू करी, तो वो समय कब आया?
हाँ, यस। एक्चुअल में हुआ ये मैम कि आ, मैं थोड़ा सा एक नेचर से भी थोड़ा सा एक है जिद्दी टाइप का था, आप उसे जिद कह लीजिए या आज उसे आप टारगेट सफल होने के बाद कह सकते हैं कि टारगेट ओरिएंटेड था। तो मैं यहाँ पर बच्चों को और अपने दोस्तों को ये बताना चाहता हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आप एक ही टारगेट सेट करें, आपको समय-समय में टारगेट को एवोल्यूशन करने की ज़रूरत होती है कि आपका टारगेट सही है कि नहीं। मैंने वो नहीं किया। जैसे मैं आईएएस दे रहा था तो मैं सिर्फ आईएएस दे रहा था। जैसे एसएससी के एग्ज़ाम होते हैं, अदर्स एग्ज़ाम होते हैं, और PCS का उस समय भी एग्ज़ाम था और लेवल भी मेरा ठीक ठाक था और यहाँ मैं बहुत पहले भी सफल हो सकता था, ऐसा मुझे आज लगता है। तो बट ये हुआ कि नहीं, आई बनेंगे तो आईएएस ही बनेंगे, नहीं तो कोई मतलब नहीं है। तो ये एक जिद भी थी और इसमें अगर आज हम मूल्यांकन करें तो कुछ कमियां भी थी।
यानी आप जो बार-बार आईएएस के पीछे पड़े हुए थे, अगर आप PCS का एग्जाम पहले देते तो आप बहुत पहले ही सफल हो जाते।
हाँ, बहुत पहले से। तो मैं वही बताना चाहता हूँ कि स्ट्रैटेजी को कभी-कभी मॉडिफाई करना चाहिए, स्ट्रेंथ और वीकनेस को एवोल्यूट करके। तो उसके बाद मैम ये हुआ कि बहुत ज़्यादा दिल्ली में मेरे भी खर्चे बढ़ रहे थे और ट्यूशन से मैनेज नहीं हो रहा था। फिर उस बीच मैं लखनऊ आ गया और लखनऊ आने के बाद यहाँ पे मैं सेटल हुआ, क्योंकि लखनऊ में कुछ फ्रेंड्स भी थे और चीज़ें यहाँ पे थोड़ी सी कंफर्टेबल लग रही थी कि यहाँ से मैं अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर पाऊँगा। तो मैम मैं वहाँ आया लखनऊ, और लखनऊ आने के बाद इस बीच मैम मैंने शादी कर ली। कॉपरेशन बहुत अच्छा था, मेरी वाइफ का भी कॉपरेशन बहुत अच्छा था और हम लोग साथ ही थे। तो अब चूँकि और मुझे इनकम जनरेट करनी थी तो मैंने सोचा ठीक है आईएएस नहीं हुआ कोई बात नहीं, अब हम पढ़ाएंगे।
एज अ टीचर मैं लोगों को आईएएस या PCS बनाऊंगा। और ये एस्पिरेशन टीचर ही क्यों मैम, उसके पीछे रीज़न था, मुझे लगता था कि ये नॉलेज जो मैंने गेन की है ये सोसाइटी के साथ मुझे शेयर करना चाहिए। और एक टीचर है जो कहीं ना कहीं सोसाइटी को, नेशन को एक डायरेक्शन देता है मैम। तो मुझे लगा है कि कंट्रीब्यूशन मुझे नेशन के लिए भी करना चाहिए, स्टूडेंट्स के लिए भी करना चाहिए, और ये मेरी जो वर्क प्रोफाइल है उससे थोड़ा सा सूट भी हो रहा था, इससे मुझे इनकम भी जनरेट हो जाएगी। फिर मैंने एकेडमी खोली मैम, और एकेडमी में मैं काम करने लगा। अब मेरी लाइफ थोड़ी सी स्टेबल हो चुकी थी, इनकम आने लगी थी, फैमिली थी, तो अब कोई बहुत विशेष दिक्कत नहीं थी, एक ठीक ठाक लाइफ चल रही थी।
यानी जो आपका गोल था वो कहीं ना कहीं आपसे दूर होता जा रहा था।
हाँ, गोल तो मैंने छोड़ दिया था मैम।
जी।
गोल इसलिए छोड़ दिया था, मुझे लगा कि नहीं अब आईएएस नहीं बन पाए हैं, अब एक ही काम करेंगे, अब लोगों को कुछ बनाएंगे और नेशन में कंट्रीब्यूट करेंगे।
जी।
और इस बीच ये होता था मैम, थोड़ा सा मैं प्रोएक्टिव भी था, तो कई बार जो मोमेंट्स होते थे या कई बार जो चीज़ें होती थी उनमें भी मैं पार्टिसिपेट करता था, ताकि एक टीचर के रूप में मैं लोगों को गाइडेंस दे सकूं और प्रॉपर पढ़ाने लगा मैम। ज़्यादा दिक्कत तब आई मैम जब कोरोना आया।
जी।
और कोर-, हाँ
कोरोना में मतलब कि आपको लगा कि अब प्रॉब्लम बढ़ रही है, तो आपका क्या कदम था, किस तरह की दिक्कतें आई?
मैम, कोरोना ने तो जैसे ऐसे लगा कि पूरी ज़िंदगी ही ख़त्म कर दी है। अचानक हम सब ने फेस किया है, पूरे भारत ने फेस किया, पूरे विश्व ने फेस किया।
जी।
किसी को ये पता नहीं है कि मेरा अगला दिन कैसा होगा। पहले तो लाइफ की थ्रेट, हमें लाइफ बचानी है। दूसरा थ्रेट कि हमें इनकम भी जनरेट करना है, क्योंकि रहने के लिए हमें इनकम भी चाहिए। और हमारे साथ ये दिक्कत है कि हम काम भी नहीं कर पा रहे हैं और हमें ये पता भी नहीं है कि हमें कब काम करना है या हमें कितने दिन बाद काम करने का मौका मिले।
जी।
तो सब लोग बैठे थे, वैसे मैं भी बैठा था। फिर मैंने कुछ ऑनलाइन पे भी काम करना शुरू किया, बट जो मैम कैपिटल था वो कहीं ना कहीं रेंट में मेरा चला जा रहा था प्रमाइसेस में। तो 12-13 लाख रुपए मैम कोरोना के ख़त्म होने तक मैं नुकसान कर चुका था। और अभी अभी की एकेडमी थी, तो जो थोड़े बहुत और इनकम थे वो डे टू डे के खर्चों में चले जा रहे थे।
जी।
कुछ ऑनलाइन से इनकम आ रही थी, बट मैम बहुत सेटिस्फेक्शन नहीं था, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस बढ़ रहा था, बहुत ज़्यादा तनाव। फिर वही स्टेज आ गई थी कि क्या किए कैसे किए, कुछ समझ में नहीं आ रहा, लाइफ कैसे चलेगी।
यानी जब आप अपनी ज़िंदगी के सबसे टफ टाइम पे पहुंचे तो आपको अपना पुराना गोल याद आ गया।
यस मैम, पुराना गोल पूरा रिकॉल होने लगा कि क्या करना चाहिए, वहीं फिर से आना चाहिए कि इसी को कंटिन्यू करना चाहिए। अगर कंटिन्यू करे भी तो फाइनेंस नहीं बच रहा है कि आगे के लिए फाइनेंस भी चाहिए, तो वो सब चीज़ें भी नहीं है, तो करा क्या जाए, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज था।
जी।
तो मैम हुआ ये कि अल्टीमेटली फिर वाइफ से भी कन्वर्सेशन हुआ। इस बीच मेरी एक बेटी भी थी, तो ऐसे लगता था कि नहीं बेटी है, इसके लिए भी कुछ बेटर करना है, अगर बेटर करना है तो यहाँ कुछ बेटर डिसीजन लेने पड़ेंगे। तो एक इमोशनल चीज़ें भी चलने लगी। तो वाइफ से एक दिन बात हुई तो उसने मुझे कहा कि नहीं, तुम एक बार फिर से तैयारी करके देख लो, क्योंकि इतना कैपिटल तो है कि तैयारी करी जा सकती है।
जी।
सात आठ महीने जैसे इतने दिन गए वैसे सात आठ महीने और एक एफर्ट लगाया जा सकता है।
हम्म।
फिर Coaching का विकल्प, तब तक हम लोग कुछ इनकम जनरेट करके Coaching के लिए कुछ पैसा जुटा लेंगे, और अगर इसमें नहीं हुआ तो हम अपने काम पे फिर से कंटिन्यू चले जाएंगे।
जी।
ये मैम इस मामले में मुझे ठीक लगा, ये लाइफ का मैं सही डिसीजन मानता हूँ कि आपको स्ट्रेटजी को मॉडिफाई करते रहना पड़ेगा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं ये डिसीजन लिया तो मैं आई ए एस हो, PCS हो गया, हो सकता है मैं नहीं भी होता तो, बट एक सेकंड प्लान था कि मुझे कुछ इनकम जनरेट करके फिर से उस काम को शुरू कर देंगे।
मतलब आपने एक और चांस लिया, लाइफ को एक चांस दिया कि एक बार फिर ट्राई करके देखते हैं।
हाँ, लाइफ को एक चांस दिया, हाँ डेस्टिनी को एक चांस दिया कि एक मौका हो सकता है कि अगर डेस्टिनी कुछ चाहती हो तो मिलेगा।
हम्म।
और मैम इस बार डेस्टिनी ने चाहा, जैसे होता है ना सौभाग्य ने हर दिन सोता है, जो विधाता ने लिखा है वो आपके साथ होगा।
हम्म। जी।
हुआ ये कि एक महीने का 20 सितंबर 2021 का समय था।
जी, तो आपने इस बीच यानी दोबारा से अटेम्प्ट देने की कोशिश करी और आपने प्लान बनाया, तो कितने दिन प्रिपरेशन करी? इस बार की प्रिपरेशन कितनी टफ रही?
हाँ यस यस मैम, वही वही मैं बता रहा था। 20 सितंबर 2021 का दिन था मैम जब मैंने डिसीजन लिया कि अब मैं Coaching क्लोज करूंगा और अब मैं अपनी पढ़ाई पर एक बार ध्यान दूंगा।
जी। हम्म।
और मेरे पास 7 से 8 महीने थे, मतलब चीज़ों को मैनेज करने के लिए 7-8 महीने में सारे एग्जाम्स हो जाने थे।
जी।
20 सितंबर को मैंने डिसीजन लिया, 21 अक्टूबर को प्री एग्ज़ाम हो, होना था, प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम। इसमें 3 स्टेज होते हैं, तो पहले स्टेज की एग्ज़ाम 21 अक्टूबर को थी, लगभग 31 दिन थे।
जी। जी।
मैंने इस 31 दिन में बहुत मेहनत करा और परिणाम ये हुआ कि प्री एग्ज़ाम मेरा निकल गया। और उसके बाद जो डेट थी, जो मुझे मैं रिकॉल कर पा रहा हूँ, 22 मार्च 2022 की डेट थी मेंस की, सेकेंड स्टेज की।
जी।
बट 22 मार्च 2022 की जो डेट थी, याद है मुझे कि दिसंबर के एंड तक मैं कंप्लीटली प्रिपेयर नहीं था।
हम्म।
पर डेस्टिनी ने कुछ ऐसा किया कि उसी समय कोरोना वाली फिर फेज आ गई और लगभग बस 20-25 दिन चीज़ें बंद हो गई फिर से, क्योंकि थोड़ा बहुत तो हम पढ़ाते भी थे इनकम के लिए, तो सारी चीज़ें बंद हो गई।
हम्म। जी।
तो फिर डेट जो थी 22 मार्च की, वो सॉरी 22 जनवरी की डेट थी, वो शिफ्ट हो गई 22 मार्च में, सॉरी।
हम्म।
तो 22 मार्च फिर 2 महीने मिल गए। तो यही वो टर्निंग पॉइंट था मैम कि 22 जनवरी की डेट जब टली तो 2 महीने लगभग मिले, और उस 2 महीने में मैंने फिर एक बार मेहनत करी और 22 मार्च की डेट वो एक डेट है।
जी। यानी हौसले बुलंद थे, किस्मत भी लगातार साथ दे रही थी।
हाँ, किस्मत ने साथ दिया मैम।
जी।
ये स, ये किस्मत ही कहेंगे कि 22 जनवरी को पेपर है, बहुत तैयार नहीं थे और वो डेट 22 मार्च हो जा रही है और लोक सेवा आयोग की डेट जनरली टलती नहीं है, पर ये डेस्टिनी थी, चाह रही थी तो डेट बदली और चीज़ें बदली और मैं परफॉर्म कर पाया।
हम्म। जी। जी। तो एक वक्त ऐसा था जब आपके मार्क्स बहुत कम आ रहे थे, उस वक्त आपकी फैमिली का क्या रिएक्शन था, और जब आपने क्रैक कर लिया इतना बड़ा एग्जाम, सिविल सर्विसेज का एग्जाम, तब आपकी फैमिली का जो रिएक्शन था वो कैसा था?
यस मैम, हाँ यस मैम। मैम जब मार्क्स कम आते हैं तो जनरली मदर फादर, आज भी हमारा एक ट्रेडिशनल सोसाइटी है, तो मदर फादर सारी चीज़ें मार्क्स से ही कैलकुलेट करते हैं। अगर उन्हें लगता है कि मार्क्स आपके नहीं आ रहे तो इसका मतलब ये अब लाइफ में कुछ कर नहीं पाएगा या इसकी एबिलिटी नहीं है, वो थोड़ा सा कॉशियस हो जाते हैं, थोड़ा डरने लगते हैं कि हमारा बेटा क्या करेगा या हमारी बेटी क्या करेगी। तो हमारे मदर फादर के साथ भी यही था, जब तक सफलता नहीं मिली वो लगातार डरते रहे। मेरे करियर को लेके वो हरदम कॉशियस रहे। इवन जब मैं Coaching चला रहा था तब भी वो कॉशियस थे, क्योंकि वो कहीं ना कहीं मदर फादर है। पर जो सक्सेस मिली तो मुझे याद है उस दिन दिवाली के दो दिन पहले रिजल्ट आया था और पापा मेरे साथ उस दिन लखनऊ में ही थे, मुंबई से आए हुए थे, घर जाना था। तो रिज़ल्ट आया और मैं बाहर था, तो वो लगभग खुशी में कम से कम एक दो घंटे तीन घंटे इतना खुश थे कि कई बार रोए। तो एक उन्हें फीलिंग आई कि नहीं चलो ठीक है, लड़के ने जो भी किया पर अल्टीमेटली इसे मिला।
जी।
मदर फादर को ये खुशी होती है, पूरा परिवार मेरा खुश हुआ, मेरे सराउंडिंग खुश हुई, मेरे दोस्त खुश हुए, फैमिली खुश हुई और उन्हें एक मोटिवेशन मिला।
जी। जी।
सबसे बड़ी बात मैम ये बताना चाहता हूँ, उसके बाद आसपास के जो सराउंडिंग के लोग थे वो भी मोटिवेट हुए कि नहीं हमें भी बन जाना चाहिए, हम भी बन सकते हैं।
जी।
जिनके भी लाइफ में रुकावटें थीं उन्हें लगा नहीं ठीक है, इनको मैंने करीब से देखा है। एक मिथिलेश सर थे, वो हमारे साथ वहीं पर रहते थे, उनके कई फ्रेंड्स थे, वो काफ़ी मोटिवेट हुए, मेरे रिलेटिव्स काफ़ी मोटिवेट हुए और जो भी चीज़ें मैंने करा उससे आसपास के सराउंडिंग के लोग मोटिवेट हुए। ये बहुत अच्छा लगा मैम कि मैं सोसाइटी में कुछ कंट्रीब्यूट कर पा रहा हूँ, मैं बच्चों को प्रेरित कर पा रहा हूँ कि आप पढ़िए और जो भी रुकावटें आए उसे आप कोप अप करिए, उससे आगे बढ़िए, आप अपने टारगेट को अचीव करिए मैम।
जी, आप जिस बैकग्राउंड से आते हैं वहाँ पे अगर 40% आपके जिस तरह से मार्क्स आए थे, तो कम मार्क्स आए थे, तो लोग समझ लेते हैं आपके अंक के अनुसार आपको मापते हैं कि अब ये भविष्य में कुछ नहीं कर पाएगा।
हाँ यस मैम, यस मैम। नहीं नहीं, वो मैम कंप्लीटली डिक्लेयर कर दिया था।
जी।
जैसे सबसे पहले रिले आपके रिलेटिव्स होते हैं, आपके अगल बगल के लोग होते हैं, मदर फादर होते हैं और कुछ टीचर्स भी होते हैं जो सारी चीज़ें आपके मार्क्स से कैलकुलेट करते हैं।
जी। हम्म। जी। जी।
तो उन्होंने कह दिया था नहीं ये तो नहीं कर पाएगा, इसके बस की बात नहीं।
बिल्कुल। और इसके बाद जब आपने बताया कि आपको सिविल सर्विसेज के लिए करनी है मेहनत, तब कैसा रिएक्शन था सबका?
नहीं, सिविल सर्विसेज का चूंकि मैं मुंबई बैकग्राउंड से था तो जैसे आज मम्मी पापा को तो बहुत ज़्यादा, चूंकि बहुत एजुकेटेड थे नहीं, पर पापा को इतना पता था क्योंकि पापा बीएमसी में थे, क्लर्क थे, बट वो अधिकारियों को देखते थे, तो उन्हें तो थोड़ी जानकारी थी मैम।
जी।
पर
मतलब घर वाले मानते थे कि आप क्रैक कर लेंगे?
नहीं नहीं मैम, घर वालों को बहुत ज़्यादा विश्वास नहीं था मैम, बट पिताजी को मेरे विश्वास था, क्योंकि उसका कारण ये है कि मैम एजुकेशन का लेवल अलग अलग होता है।
जी।
सबको लगता है अधिकारी बनना बहुत बड़ी चीज़ है, अधिकारी हम लोग कहाँ बन पाएंगे, वो कहीं दूसरे ग्रह से उतरते हैं और अधिकारी बन जाते हैं। तो जिस बैकग्राउंड से आप आते हैं वो चीज़ें आपको कहीं ना कहीं उन चीज़ों से भी कोप अप करके आगे बढ़ना होता है।
मतलब आपके ज़रिए एक मैसेज और जाता है कि ज़रूरी नहीं है कि कोई बच्चा शुरुआत से अच्छा पढ़ाई में हो, लेकिन वो भी अगर मेहनत करे, शिद्दत से चाहे और उसमें जुनून हो तो वो भी क्रैक कर सकता है civil services.
Yes ma'am, yes ma'am. सबसे बड़ी बात है कि आप कब डिसीजन ले रहे हो कि मुझे क्या बनना है।
हम्म। अच्छा, ये लोगों को कैसे पता चलेगा कि अभी देर नहीं हुई, अभी भी वक्त है, हमें कोशिश करनी चाहिए?
ये मैम मैं वही बात बताना चाह रहा हूँ कि स्टीव जॉब्स की वीडियो में कभी-कभी देखता था तो वो अपनी वीडियो में कहते थे कि मुझे भी नहीं पता है कि मैं एप्पल का फाउंडर बन जाऊंगा।
जी।
आपकी डेस्टिनी, आपकी सोल ही आपको बताती है कि आप कहाँ सफल हो पाएंगे। तो कभी-कभी मुझे ऐसे लगता है कि दिल की आवाज़ सुननी चाहिए और दिल से जो आवाज़ आती है वो आपको बता देती है कि आपका अगला स्टेज क्या होना चाहिए। ये
आपके स्ट्रगल के बारे में तो जान लिया, आपने जितने भी अपने संघर्ष की कहानी बताई है उससे एक ना एक मैसेज जा रहा है, लेकिन जो आज के बच्चे हैं, जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो सपना देख रहे हैं सिविल सर्विसेज का, उनको आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
यस,
किस तरह से उनको प्रिपरेशन करनी चाहिए और अगर उनको सब डीमोटिवेट कर रहे हैं, खुद को कैसे मोटिवेट करें?
हाँ, यस, ये बहुत जैसे होता यह है कि मैम डिसीजन आपके होते हैं। जैसे आपने कोई स्टूडेंट है जिसने डिसीजन लिया कि मुझे आईएएस बनना है या मुझे PCS बनना है, तो पहली बात तो सराउंडिंग बहुत उसे नेगेटिव एंगल से देखने लगती है। अगर वो बहुत मेटोरियस ना रहा हो तो एकदम ही उसको मतलब एक तरह से पागल टाइप का कह देते हैं, बेकार है, कुछ नहीं कर पाया, अब बना अफसर बनने जा रहा है।
जी।
तो बट आपको उनके साथ लड़ना नहीं है, आपको अपने रास्ते बनाने हैं।
जी।
रास्ते ये कि आपको करके दिखाने के बाद पर विश्वास करना है कि मुझे अपने काम पर फोकस करना है। जो लोग मेरे बारे में अच्छा सुनते सोचते हैं उनके साथ आप ज़्यादा समय बिताइए। जो लोग आपको कमेंट कर रहे हैं या जो लोग आपके बारे में नेगेटिव बोल रहे हैं उनको एक सर्टेन टाइम पे अवॉइड करिए। और सेल्फ मोटिवेशन का तरीका यह है कि आप अच्छी किताबें पढ़िए। बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप कुछ मोटिवेशनल किताबें रखिए। ज़रूरी नहीं मोटिवेशनल किताबें रखिए, जो भी आपको अच्छा लगता हो, रामायण है, महाभारत है, गीता है, जो भी आपको अच्छा लगता है, जिसमें जैसे किसी फ्रेंड से बात करना अच्छा लगता है या आपको सोशल मीडिया पे टाइम बिताना अच्छा लगता है, पर बहुत ज़्यादा नहीं, रेगुलेटेड वे में, ताकि आपका जो टारगेट है वो ना भटके।
जी। हम्म।
क्योंकि स्ट्रेस तो आना ही है मैम, अगर आपका लक्ष्य बड़ा है तो आपके रास्ते इतने आसान नहीं होंगे, रास्ते टेढ़े मेढ़े होंगे।
हम्म।
कभी आप अचानक आपको लगेगा कि मैं सफल हो सकता हूँ, फिर अचानक आपको लगेगा मैं सड़क पे आ गया।
जी। हम्म।
तो आपको इनसे कोप अप करना है। तो इनमें आपको कोई चाहिए जो मोटिवेट करे।
और जो डीमोटिवेट कर रहे हैं उनसे आपको न्यूट्रल होना पड़ेगा।
जी।
जो मोटिवेट कर रहे हैं, जैसे कोई फ्रेंड है, कोई किताबें हैं, उनके साथ आप थोड़ा सा समय बिताइए मैम, ये एक तरीका हो सकता
जी, एक आखिरी और सबसे अहम सवाल कि जिस तरह से बहुत सारे लोग इस ओर भी प्रेशर देते हैं कि सबसे ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा देर तक पढ़ाई करें ताकि हमारा जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाए, तो पढ़ने का समय कितना होना चाहिए? आपको तो प्रॉफिट इसलिए मिला क्योंकि आप टीचिंग भी करते थे, आपकी जो रिवीजन था वो लगातार होता रहा, लेकिन जो स्टूडेंट्स हैं वो किस तरह से अपना कोर्स कितने समय तक पढ़ के पूरा कर सकते हैं और रिफ्रेशमेंट कितना ज़रूरी है?
है। एक्चुअल में देखिए, स्टूडेंट कई टाइप के हैं इसमें। एक है जो खाली तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए तरीका यह है कि अगर आप आईएएस या PCS बनना चाहते हैं तो कम से कम टारगेट करिए कि 8 घंटे रेगुलर नहीं, मतलब जैसे 4 दिन आपने 8 घंटे पढ़ा तो एक दिन आपने एंजॉय कर दिया, रिफ्रेशमेंट कर लिया।
जी। जी।
पर डे आपने कोई टाइम बना लिया कि इवनिंग में हम वॉक पे जाएंगे, मॉर्निंग में योगा ज़रूर करिए। उसका मेरा व्यक्तिगत अनुभव है कि उसका बेनिफिट बहुत मिलता है, आपको पूरे डे एनर्जी रहती है।
जी।
तो आप अपने फ्रेंड से मिलिए, एक्सट्रोवर्ट भी रहिए, थोड़ा सा आप दूसरों को भी समय दीजिए। 7-8 घंटे मैम सफिशिएंट है। और आप वीकेंड हॉलीडे ले लीजिए या 15 दिन में एक बार आप ब्रेक ले लीजिए, इस तरह से कभी घर चले जाइए। इस तरह से आपको चीज़ों को रोटेशन को बदलना है। मेरे कहने का मतलब है कोई हार्ड, कोई हार्ड रूल नहीं बनाना है कि 8 ही घंटे पढ़ना है। एक, एक उसमें फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए कि किसी दिन 10 घंटे भी पढ़ सकते हैं, किसी दिन नहीं भी पढ़ सकते हैं, बट नहीं पढ़ने की जो स्पीड है वो बढ़नी नहीं चाहिए।
जी।
आप अपने टारगेट से डिमोटिवेट होकर अलग ना जाएं, आप लगातार एक रोटेशन में चीज़ों को करें। 7-8 घंटे मैम सफिशिएंट है। दूसरे मैम जो ज़्यादा चैलेंजिंग लोग हैं, जो वर्किंग पीपल हैं, जो फैमिली के लोग हैं, और जो अब आजकल तो एक नया ट्रेंड आ गया मैम, कुछ जो वर्किंग वीमेन्स हैं वो भी इसमें पार्टिसिपेट करना चाह रही हैं, और घर की महिलाएं भी, वो भी पढ़ने में तेज़ हैं, कभी शादी हो गई और अब उन्हें लगता है नहीं हम अफसर बन सकते हैं, उनके साथ भी कुछ चैलेंजेस हैं।
जी। हम्म।
वो लोग चीज़ों को मैनेजमेंट से आगे बढ़ा सकते हैं।
बिल्कुल।
जैसे अगर कोई वर्किंग है तो वो अपने जो स्लॉट जहाँ पे उसे ब्रेक मिलता है वहाँ पर वो कुछ सिनॉप्सिस रखे, कुछ नोट्स रखे, वहाँ पढ़ ले, मेट्रो में वो पढ़ ले, या ऑटो से जा रहा है ऑटो में पढ़ ले, थोड़ा सा लेट नाइट पढ़ ले 2 घंटे, अर्ली मॉर्निंग 2 घंटे पढ़ ले।
हम्म। हम्म।
तो मैनेजमेंट अगर वो रखता है तो मैम बहुत ईजिली सफल हो सकता है। और आजकल वर्किंग लोग बहुत ज़्यादा सफल हो रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है।
जी बिल्कुल।
इसका मतलब है कि पढ़ाई को आज रटने वाले लोग नहीं चाहिए, इनोवेटिव और क्रिएट, क्रिएटिव टाइप के लोग चाहिए, जो कहीं भी हो सकते हैं।
हम्म।
हो सकता है इंडस्ट्री में हो, आजकल देखिए आप डॉक्टर हैं वो बन जा रहे हैं आईएएस, कोई, आ, कोई इंजीनियर है वो बन जा रहा है, कोई मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर रहा है वो बन जा रहा है, तो उसे कहाँ टाइम मिल रहा है?
जी।
नहीं, टाइम मैनेज किया जा रहा है।
जी बिल्कुल, मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है और जुनून बहुत ज़रूरी है।
तो आ, हाँ, मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी, जुनून, हाँ, कि मुझे करना क्या है वो क्लियर होना चाहिए। जुनून और जोश एकदम भरा है तो आप आराम से एक साल सवा साल में अधिकारी बन सकते हैं मैम। या आप कुछ भी बन सकते हैं अगर आपके अंदर जुनून और जोश है, जो भी आपका टारगेट है आप उसको अचीव कर सकते हैं।
तो हमारे साथ मौजूद थे PCS Pradeep Kumar Yadav जी, जिन्होंने अपने जीवन के संघर्षों की कहानी हमारे बीच रखी और जनता के लिए प्रेरणा स्रोत बन के उभरे हैं। उन्होंने बताया कि किस तरह से अपने जुनून और जज्बे के साथ कोई भी अपने लक्ष्य को हासिल कर सकता है। कभी भी देर नहीं हुई है, आप जब चाहें, जब आपको वक्त मिले, अगर आप फोकस्ड हैं तो आप अपने लक्ष्य को हासिल कर सकते हैं। ऐसी ही तमाम जानकारियां और खबरें आपके लिए लेकर आएंगे, आप देखते रहिए aaj ki khabar.